Radhe Radhe everyone, how are you all? I hope that you all are fine and doing well. Welcome to my another new cooking blog. आज मैं फिर से हाजिर हो गई हूँ एक बहुत ही ज़्यादा healthy, tasty and colourful recipe लेके। आज की रेसिपी बहुत झटपट बनने वाली रेसिपी है। मैंने लिया है यहाँ पर साढ़े तीन सौ ग्राम पनीर, दो बड़े साइज़ का प्याज, दो बड़े साइज़ का शिमला मिर्च, एक बिग साइज़ का टमाटर और चार हरी मिर्च। सभी को मैंने काट के रेडी कर लिया है। समर्स है बट कुछ तो यूनिक या कभी-कभी थोड़ा सा अलग खाने का मन करता है, तो इस वजह से आज मैं ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ आपके साथ। मैंने पैन में ले लिया है दो टेबलस्पून वाइट ऑयल। आप चाहें तो बटर भी ले सकते हैं, लेकिन मैं आज वाइट ऑयल में ही बना रही हूँ। और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम इसमें सारे पनीर को एक साथ ही डाल देंगे। एक्चुअली ना समर में बहुत देर तक किचन में रहना अच्छा नहीं लगता है, इस वजह से मैं ये रेसिपी आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। क्यों, ये मैं आपको बता रही हूँ। देखिए, जब हम पनीर इसमें डाल देंगे उसके बाद हम इसे स्टर कर लेंगे, इस तरीके से fry करेंगे। बट मैंने फ्रिज से तुरंत निकाल के रखा है तो इस वजह से ये थोड़ा सा नीचे स्टिक हो गया था। आप अगर रूम टेम्परेचर पे ले आएंगे तो फिर ये नीचे स्टिक नहीं होगा। फिर जो द, दो प्याज मैंने बड़े साइज़ का बड़ा बड़ा काट के रखा था और उसके लच्छों को भी थोड़ा थोड़ा अलग कर लिया था, वो मैंने मिला दिया है। दो मिनट तक हम प्याज को भी fry कर लेंगे। थोड़ा सा प्याज ट्रांसल्यूसेंट हो जाएगा तो फिर मैं इसमें मिला दूँगी शिमला मिर्च। इसे भी मैंने बड़ा बड़ा ही काटा है लेकिन सेम शेप में, और अच्छे से धोकर इसका सारा पानी मैंने स्ट्रेन कर दिया है। एक्चुअली बहुत दिनों से summer special summer special recipe खा रहे थे नॉर्मल सा, तो इस वजह से आज पनीर खाने का मन हुआ। तो मैं इस तरीके से बना रही हूँ ताकि कम समय में बन जाए, मुझे बहुत देर तक गैस में के सामने न रहना पड़े और घर में सभी को पसंद भी आ जाए। एक्चुअली ये one pot recipe है, इसके लिए ना हम बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करेंगे। फिर यहाँ पर चार हरी मिर्च को मैंने बारीक काट के रखा था, वो डाल दिया। एक बड़ा टमाटर मैंने बारीक काट के रखा हुआ था, वो भी मैंने डाल दिया है और मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। इस तरीके से हमें स्टर करते रहना है। हम इसे क्या करेंगे ना, बीच-बीच में स्टर भी करेंगे और एक दो मिनट के लिए ढक कर भी रखेंगे और उसके बाद फिर ढक्कन खोल के स्टर करेंगे। और जब तक ये fry हो रहा है तब तक मैंने यहाँ पर ले लिया है मसाला। तो मैंने भिगो के रखा था, काजू है और साथ ही चार मगज़ के दाने हैं और साथ मैंने लिया है पोस्तो दाना। तो इसे मैंने ना एक घंटा पहले भिगो दिया था। सारा मैंने एक एक चम्मच करके लिया, मतलब वन टेबल स्पून करके। इसे हम फाइन पेस्ट बना लेंगे। देखिए इधर दो मिनट हो गया है तो मैंने इसे खोल लिया ढक्कन। अब हमारे जो वेजिटेबल्स हैं वो अच्छे से थोड़े-थोड़े सॉफ्ट होने लगे हैं। देखिए टमाटर का रंग भी थोड़ा चेंज हो गया है, सॉफ्ट भी हो गया है और इन सब चीज़ों से थोड़ा-थोड़ा पानी भी निकलने लगा है। मीन्स ये अब fry होके रेडी हो चुके हैं। मीन्स बहुत तो fry हमें नहीं करना है, बस ये सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब जब सॉफ्ट हो चुके हैं तो हम क्या करेंगे, हमने जो मसाला मैंने अभी दिखाया उसका मैंने पेस्ट बनाकर रेडी कर लिया है, तो वो मसाला मैं यहाँ पर डाल दूँगी। तीनों को ही मैंने ना इक्वल क्वांटिटी में डाला है।
टेबल स्पून अगर आपके पास नहीं है तो खाने वाला जो चम्मच होता है उसमें दो दो चम्मच करके डाल दें। और साथ ही उस मिक्सी के जार को रिंस करके मैंने दो टेबलस्पून पानी भी इसमें मिला दिया और दो चुटकी मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी। हल्दी इसलिए क्योंकि इसमें मैं कोई और कलर या सोया सॉस वगैरह यूज़ नहीं करूँगी तो थोड़ा सा हल्दी डाल दूँगी ना तो इसका कलर लाजवाब आ जाएगा। अब सभी चीज़ों को हमें अच्छे से fry करना है। fry हमें तब तक करना है जब तक इसका कच्चापन ना चला जाए और अच्छे से खुशबू ना निकलने लगे। और अब तक जो मैं सब्जियों को fry कर रही थी, ये मैं ज़्यादातर लो फ्लेम पे कर रही थी। मीन्स जब मैं स्टर कर रही थी तो हाई फ्लेम और जब मैं ढक्कन लगा के रख रही थी तो लो फ्लेम। बट अभी जो मैं fry कर रही हूँ, इस टाइम पे मैंने गैस के फ्लेम को हाई फ्लेम पे करके ही रखा हुआ है और मैं इसे लगातार स्टर करती रह रही हूँ। मैं अपने स्पैचुला को रेस्ट नहीं लेने दे रही हूँ, क्योंकि अगर मैं छोड़ दूँगी तो क्या होगा ना, क्योंकि काजू वगैरह मैंने पीस के डाला है तो वो नीचे स्टिक हो जाएगा। देखिए अभी ये बहुत अच्छे से fry हो गया है। fry होने में लगभग आपको दो मिनट तो लग ही जाएँगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ सॉस, सिर्फ टमाटो सॉस या टमाटो केचप जो भी है आपके पास, वो आप खाने वाले चम्मच का एक चम्मच डाल दें। और मैंने यहाँ पर डाला है सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट। मैंने यहाँ पर one and half teaspoon salt का यूज़ किया है। अब इस सॉस को भी हमें अच्छे से fry करना है, अदरवाइज़ सॉस का एक कच्चा कच्चा सा खुशबू रह जाएगा जो कि अच्छा नहीं लगेगा। तो इस वजह से मैं सॉस को भी बहुत अच्छे से fry कर रही हूँ और सॉल्ट भी डाला हुआ है तो वो सब्जियों से नम पानी भी निकलने लगेगा। अब देखिए दो मिनट तक मैंने fry कर लिया है, अच्छे से fry हो गया, अच्छे से खुशबू निकलने लगी है। तो मैंने यहाँ पर ना हाफ कप पानी ऐड कर दिया है। थोड़ा सा सब्जियों को उबलने के लिए मैं छोड़ूंगी ताकि सारा ही फ्लेवर एक दूसरे के साथ बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए। तो पहले हमें इस तरीके से मिक्स कर लेना है और उसके बाद हम लीड लगा देंगे। लीड लगाकर हम दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पे इसे उबलने के लिए छोड़ेंगे। देखिए तीन मिनट हो चुके हैं और ये रेडी हो गया। मैं इस आपको स्टर करके दिखाती हूँ। ये बिल्कुल रेडी है। मैं इस गैस को ऑफ़ कर दूँगी और पाँच मिनट बाद मैं सर्व करूँगी। तो ये ग्रेवी ना थोड़ी सी सेट हो जाएगी और टेस्ट भी सभी चीज़ों का बैलेंस हो जाएगा, बहुत अच्छा लगेगा। तो हमारी जो ये रेसिपी है ये one pot recipe है। ज़्यादा से ज़्यादा दस से पंद्रह मिनट में आपकी बन के तैयार हो जाती है। तो आप भी अगर चाहें इस गर्मी में झटपट कुछ बनाना तो इसे ट्राई कर सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जो मेरे चैनल पे नए हैं या पहली बार मुझे देख रहे हैं। और मिलते हैं फ्रेंड्स इसी तरीके के अगले ब्लॉग में। Till then take care, thank you, Radhe Radhe and bye bye. Please मेरे चैनल को, जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें। Thank you everyone.